हेलो एवरिवन आएम रहूल मिस्रा फ्राम आरेम कॉमर्स उमीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे आज हम आप लोग के लिए एक अच्छाना गृत्वा कर्सन जो फिजिक्स भावतिकी का है लेकर का हैं अगर आप इसको अच्छे से करते हैं तो बिल्कुल ही आ अभी आने वाले कोस्टंस इन्ही वीडियो से बन जाएंगे यह मैं वादा करता हूँ अगर नहीं आया तो आप हमारे वीडियो को डिसलाइक करके जाएंगे वापस आ करके तो देखिए आज हम आप लोग को बता रहे हैं गृत्वा कर्सन देखिए जब दो कन एक दूसरे बल कहा जाता है तो आप बोलते हैं कि प्रिथवी के पास बिस्नेस परकार की आकर्सन बल होती है जिसके कारण वा किसी भी पिंड को अपनी ओर आकर्सित करती है और यह मौजूद बल के कारण ही गृत्वे बल मतलब आप बोलते हैं कि प्रिथवी के अंदर गृत्य बल है और यह गुरुटवे बल कह लाता है गुरुटवे बल और गुरुटवे बल में कोई अंतर नहीं है यहां कन्फूज नहीं हो ना आप लोगको यह जो गुर्त्वा कर्सन का नियम था ये न्यूटन जी दिये थे दो पिंडों के बीच में गुर्त्वा कर्सन बल उनके द्रब्यमान के गुननफल के अनू करमानुपाती और उनके बीच के जो दूरी होता है उस वर्गों का व्यूत करमानुपाती होता है और ध्यान रखिया जिन के बीच यह बल लगेगा वह गुर्टवा करसन बल कहलाता है मुक्त रूप से गिरते हुए बस्तु के गुर्टवे बल के कारण उत्पन त्वरन को गुर्टवे त्वरन कहते हैं जब भी किसी बस्तु को आप उपर की और फेकते हैं तो समानिते क्या होता है किसी भी एक बस्तु के गुर्टवे बल के कारण ही वो उत्पन त्वरन होता है और जो उत्पन त्वरन होता है वो गुर्टवे त्वरन के नाम से जाना जाता है द्रपिमान किसी भी बस्तु के अंदर इस्थित्पुल पतार्थ की मात्रा को तरसाता है और इसे हम जनरली बस्तु के ज बस्तू को अपने केंद्र की उर्खिस्ती है यानि प्रीथ भी जब किसी बस्तू को अपने केंद्र के उर्खिस्ती है तो वो जनरली भार का संग्या दिया जाता है अब आपको यह समझना है कि द्रबिमान और भार में अंतर क्या होता है तो मैंने अच्छे से स्लाइड के वा स्थान पर निर्फर करता है ये अलग अलग अस्थान पर अलग अलग हो सकता है और जो भार की जो माप होती है वो कमानीदार तुला के दुवारा मापा जाता है भार को आप सदिस रासल के नथा दाब के बारे में तो किसी बस्तू के सता के लंबवत लगने वाले बलको हम प्रनोध कहते हैं और परती एकांग छेतरफल पर लगने वाले प्रनोध ही दाब कहलाता है दाब ब्राबर प्रनोद डिवाइडेड में 6 तरफल यानि बट्टे 6 तरफल दाब का ऐसे मात्रक पास्कल होता है जिसे आप PA के द्वारा प्रदर्सित करते हैं या उसे PA में उसे लिखा जाता है जब कोई बस्तू को तरल में आप डुबोते हैं तो गुरुत्वे बल के कार गुरुत्वे बल हमेशा ही उत्पलावन बल से क्या होता है बरा होता है साधारन अर्थ में आप कह सकते हैं कि उत्पलावन बल हमेशा उपर की और ही बल लगाता है और इस बल का परिमान द्रब्य के घनत उपर निर्वर करता है आप किसी पदार्थ का एकांक आयतन द्रब जब कोई बस्तू किसी द्रब में पुर्णत अत्वा आंसिक रूप से डुवाई जाती है तो उसके भार में प्रतेक्च कमी होती है और बस्तू के बहार में जो यह कमी पाई जाती है यह बस्तू द्वारा हटाए गए द्रब के भार के ब्रावर होता है अगर हम अर्की मिडी जाता है लेकिन आप देखते हैं वही बरी सी जहाज जो होती है लोहे की वो पानी पर तैरती रहती है तो यह आरके मिडीज के सिधान पर काम करती है और इसका कहने का मतलब है कि जब कोई बस्तू को द्रब को पुरता या अंस्ता उसमें डुबोते हैं तो उसके भार में परत पारना शुरू करता है तो होता क्या है आप देखेंगे कि यह कोई भी जहाज या फिर कोई भी ऐसा या फिर नौ एक्जामपल ले लिए यह सभी न ऊपर से खोखले टाइप होते हैं लेकिन अंदर से न इनका छेतरफल बहुत ही जैदा होता है तो यह छेतरफल जैदा होन पंडुबी या अनिजलियान को बनाने में भी क्या जाता है दुख्दमापियंत्र या फिर आप बोले लैक्टो मीटर होता है आर्गिमिन इसके सिधान पर ही काम करती है इस सिधान का परियोग करके हम किसी भी पदार्थ के आप एक छिक घनत्व का भी मान निकाल सकते हैं वाईसे आपको बता दे किसी भी पदार्थ का आप एक छिक घनत्व निकालना है तो पदार्थ का जो घनत्व होता है बट्टे जल का घनत्व निकालते हैं जल का घनत्व इसलिए चुकि जल जो विभी दियान रखना आपको यह 4 डिगरी सिल्स kingdom पर ही जो जल का जनत्व हो कोई भी मात्रक नहीं होता है ये भी आपको ध्यान रखेगा घनत्व का मात्रक होता है लेकिन आप एकची घनत्व का कोई भी मात्रक नहीं होता है ये आप लोग को अगर किलास अच्छा लगा होगा ये गृत्वा कर्शन चैप्टर्स का मायने अपने लेवल से सारे करवाने का कोसिस किया है तो बिलकुल भी आप जो है इस वाई से नहीं जाएंगे लाइक सेर और सब्सक्राइब करके जाएं